एवरीवन, स्वागत है आप सभी का teaching goals के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। ये जो आंसर की मैं लेकर के आई हूँ ये आपकी टीजीटी की आंसर की है, जो कि आपकी हिंदी और इंग्लिश की रहने वाली है। इससे पहले CDP की आंसर की मैं आपके साथ अपडेट कर चुकी हूँ, नहीं देखा है तो आप उसको ज़रूर देख लें। थर्टी वन क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। एक चीज़ जो मैं यहाँ पर कहना चाहूँगी कि हिंदी जो है आपको थोड़ी सी डिफिकल्ट यहाँ पर लग सकती है, वैसे इतनी नहीं है, लेकिन हम लोग पेडागोजी पर ज़्यादा फोकस कर रहे थे तो हो सकता है कि आपने ग्रामर को इतनी इंपॉर्टेंस ना दी हो, और बहुत सारे कैंडिडेट तो ऐसे हैं जिन्होंने शायद ग्रामर को इग्नोर ही कर दिया था क्योंकि उनको लगता था कि ग्रामर नहीं आएगी। ठीक है, हालाँकि पैसेज में आपका ग्रामर का जिक्र था, लेकिन पेडागोजी के पीछे हम लोग यहाँ पर भागते रहे, तो अब पूरा आपका ग्रामर पोर्शन आ रहा है, तो थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट यहाँ पर हो सकता है। लेकिन जितना आपको डिफिकल्ट ये फील होगा ना, उतना ही ईजी आपको इंग्लिश फील होगी, बिकॉज इंग्लिश बहुत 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 ही बेसिक लेवल की आई हुई थी, जिसमें से आप पूरे पंद्रह से पंद्रह पूरे कंप्लीट आप ले सकते हो। ठीक है, तो थर्टी वन को देखो पहले, सबसे पहले कौन सा संधि शब्द अपने युग्म में से सुमेलित नहीं है। ये थोड़ा ना डिफिकल्ट हमें इसलिए भी लग जाता है क्योंकि कई बार ये सारी चीज़ें हमारी करी हुई नहीं होती है, बिकॉज जैसे आपका एक विपरीतार्थक वाला है, आपसे पूछ लेते हैं कौन सा इसमें जो है करेक्ट लिखा हुआ है, लाइक ऐसे जो है ना थोड़ी सा ना ये हो जाते हैं थोड़े डिफिकल्ट टाइप से। तो इसकी बात करें तो अजंत जो है वो आपका व्यंजन संधि का एग्जाम्पल ही है, व्यवृद्ध जो है वो आपका विसर्ग ही होता है, महोर महोदार्य जो है वो आपका वृद्धि होता है, जबकि तेजोपुंज जो है वो तेज विसर्ग और पुंज से मिलकर के बना है, तो ये आपके विसर्ग संधि का एग्जाम्पल हुआ, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। थर्टी टू पर मूव ऑन करते हैं। दिस विकल्प के किस विकल्प के शब्दों में वार्तनिक अशुद्धि नहीं है, मतलब जिसमें जो सही लिखा हो, तो इसमें जो आंसर जा रहा है वो आपका सुधीजन और शताब्दी जा रहा है, बाकी सब में आपकी दिक्कत है। ठीक है, नेक्स्ट है थर्टी थ्री वाक्यांश के लिए। अब जैसे ये ऐसे हो सकता है आपको, आपने कभी ना पढ़े हो या फिर कभी ना सुने हो, तो हो सकता है आपको इसमें दिक्कत हो। वाक्यांश के लिए एकल शब्द के संबंध में कौन सा युग्म असंगत है, कौन सा गलत है, बाकी सब सही है। तो इसमें जो है वहन करना कठिन हो ये, या फिर जिसे किसी ने न सूंघा हो अनाघा अनाघ्रात, कोई काम करने की इच्छा चिकित्सा, तो इसमें जो विजय प्राप्ति की तीव्र इच्छा है ना वो आपकी विजिगीषा जैसा कुछ भी नहीं होता। ठीक है, तो इसलिए आपका फोर में फोर के साथ मैं यहाँ पर जाऊंगी। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा शब्द धनुष का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो इसका सिंपल सा है, ये सारे हैं, इसके जो कासार है वो इसका नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव ऑन करते हैं, थर्टी फाइव क्वेश्चन, नीम हकीम खतरे जान उक्त लोकोक्ति का सही अर्थ है। ये तो सिंपल सी चीज़ है कि अल्पज्ञान खतरनाक होता है, इसका तो आप देखते ही लगा सकते हो। किस क्रमांक में कदम्बरी कदम्बनी शब्द युग्म का क्रमशः सही अर्थ है, तो ये ऐसे क्वेश्चन भी हो, हो सकता है आपको थोड़े अजीब लगते हो। तो यहाँ पर जो कदम्बरी है उसका अर्थ होता है शराब। ठीक है, तो शराब और घटा के साथ आप जाओगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, संज्ञा के संबंध में कौन सा कथन संगत नहीं है, आपको संगत नहीं बताना है, मतलब गलत है। ठीक है, चलो व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का प्रयोग सदैव एक वचन में होता है, आधार्थक के अतिरिक्त ये बिल्कुल सही बात यहाँ पर कह रहे हैं। देश त्योहार नदी उक्त जो है वे व्यक्तिवाचक नहीं होता भाई, बहुत सारी नदियाँ होती है, अगर यहाँ पर स्पेसिफिक नाम हो लाइक गंगा हो, यमुना हो, सरस्वती हो, ठीक है, तो ऐसे आप कह सकते हो ये व्यक्तिवाचक है, लेकिन अब ये जातिवाचक में जाएगा, तो इसलिए आपका यही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर टू। बाकी सब चीज़ें नीचे सही लिखी गई है।
थर्टी एट के साथ मूव ऑन करेंगे। विलोम शब्द के संबंध में कौन सा युग्म असंगत है? फिर से वही चीज़ बोली गई है। तो घमंडी जो होता है वो विनीत ही होता है, तारुण्य, वार्धक्य और तेजस्वी निस्तेज। लेकिन जो चिरायु है ना, चिरायु का मतलब होता है लंबी आयु, और लंबी आयु जो है दीर्घायु को नहीं बोलते बल्कि किसको बोलते हैं, अल्पायु को बोलते हैं, बिकॉज दीर्घायु आपकी लंबू, लंबी आयु ही होता है। ठीक है, तो इसने हमसे विलोम पूछा है जो कि गलत है, तो विलोम आपका गलत ऑप्शन नंबर टू है। उपसर्ग की दृष्टि से किस विकल्प का शब्द युग्म जो है वो असंगत है? फिर से आपका ये चीज़ आ गया, आपको उपसर्ग की अगर जानकारी है तो आप इसको कर सकते हो। तो इसमें सीधी सी बात यह है कि आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, क्योंकि जो पराश्रित और परार्थ है यहाँ पर, जैसे पराश्रित की अगर बात करो तो यहाँ पर आपका पर उपसर्ग आता है। ठीक है, तो थ्री ऑप्शन के साथ मैं जाऊँगी यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी, सर्वनाम के संबंध में कौन सा युग्म संगत नहीं है? बहुत ही ईजी सा प्रश्न है। मैंने आज व्याकरण पढ़ी, ये पुरुषवाचक ही होता है। कमरे में कोई हंस रहा है, ये अनिश्चयवाचक ही होता है। इसी ने मेरी जिंदगी बचाई थी, इसमें प्रश्न का जिक्र कहीं भी नहीं है, ना इसमें कोई क्वेश्चन मार्क है, इसलिए आपका ये वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्पुरुष समास का कौन सा समस्त पद अपने युग्म से सही सुमेलित नहीं है? गुरु दक्षिणा, देशाटन, रेखांकित या फिर देश निर्वासित। तो ये सारे बिल्कुल ही सही है, सारे तत्पुरुष ही हैं। गुरु दक्षिणा जो होता है वो गुरु के लिए दक्षिणा होता है, ठीक है, गुरु के लिए। तो ये आपका क्या है, ये आपका संबंध नहीं आएगा, ये आप ध्यान में रखेंगे, इसलिए वन ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन पर चलिएगा। सेकंड फोर्टी टू क्वेश्चन कहता है कि विशेषण के संबंध में कौन सा कथन असंगत है। विशेषण की बात कर रहे हैं, ये भी इजी सा ही प्रश्न है। इसमें अगर आप देख पाते हो तो यहाँ पर लिखा जा रहा है कि संकेतवाचक विशेषण में किसी वस्तु का नाप या तोल, नाप तोल संकेत के में नहीं होता, नाप तोल होता है परिमाणवाचक में। संकेत का मतलब है जब आप किसी चीज़ की तरफ इशारा करते हो, ठीक है। तो फोर्थ यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, निम्न में से कौन सा शब्द अपत्यवाचक तद्धित प्रत्यय से निर्मित नहीं है? हो सकता है आपको ये अजीब लगे, लेकिन इसका फोर्थ आ जाएगा वैधव्य। गै ल बै, ये तो सीधी सी बात है, बहुत ही आसान सा ये प्रश्न है। गै ल और बै उक्त वर्ण मैंने आपका पूरा अकॉर्डिंगली समझाया हुआ है, ये सारी चीज़ें याद भी करवाया हुआ है। तो गै ल और बै जो है वो आपके कंठ, दंत और ओष्ठ है। उसके बाद पैंतालीस पर मूव ओवर करते हैं कि इस विकल्प का वाक्य पूर्वकालिक क्रिया का उदाहरण नहीं है। पूर्वकालिक क्रिया वो होती है मतलब जब हम एक काम को करके तुरंत ही कोई दूसरी क्रिया स्टार्ट कर देते हैं। जैसे राम जो है वो पहले खेला उसके बाद चला गया, सीता ने पहले खाना बनाई फिर जयपुर चली गई, उदाहरण पहले दिया गया उसके बाद छात्रों को पढ़ाया, तो ये पूर्वकालिक है। लेकिन तुम्हें ऐसा करना शोभा नहीं देता, इसमें कोई भी ऐसी क्रिया नहीं हो रही है जिसके तुरंत बाद दूसरी क्रिया हो रही हो, ठीक है। तो ये फोर्टी फाइव क्वेश्चन हो गए हैं जो कि हिंदी के थे, और हो सकता है आपके थोड़े से यहाँ पर डगमगाए हों, बाकी अगर आपकी हिंदी ग्रामर अच्छी है तो फिर आपके बढ़िया नंबर उसमें आ सकते हैं। तो इंग्लिश उतना ही ईजी आपसे पूछा गया है, choose the option that give the correct meaning of the given phrasal word give in. Give in का मतलब होता है सरेंडर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, fill in the blanks with the most appropriate modal auxiliary. ये बहुत ही आसान सा है, ये कह रहे हैं कि आपकी मम्मा जो है वो बहुत ही ज़्यादा बीमार है, और जब ये पता है कि सीरियसली बीमार है तो ऑब्वियस सी बात है आप एकदम से मतलब करोगे ही करोगे उस चीज़ को। तो जब हम हमारे पास श्योरिटी ज़्यादा होती है तो हम लोग मस्ट का इस्तेमाल करते हैं, you must leave for home, यानी कि आपको अभी के अभी निकलना होगा, आपकी मदर जो है वो बहुत बीमार है, ठीक है। आप सोचो नहीं, आप ये नहीं कहना कि आपको निकल जाना चाहिए, आपको निकलना होगा।
तो 48 कहता है कि ही टोल्ड ऑल, अब ये अबाउट द इंसिडेंट है, ये तो बहुत ही सीधी सी बात है, अबाउट द इंसिडेंट है। और जो I am going home the day after tomorrow होता है, ये सबको पता है, डे आफ्टर टुमारो ही होता है। मेरी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है, फिर स्टिल मेरे को ये सारी चीज़ें बढ़िया तरीके से आती है। Choose the most appropriate preposition. अब देखो गेज्ड के साथ एक फिक्स्ड प्रेपोजिशन लगती है, अगर आप लगा के भी देखोगे तो भी ये लग जाएगा। गेज्ड अनटू नहीं होगा, गेज्ड इनटू नहीं आएगा, गेज्ड बिसाइड भी कुछ नहीं होता, गेज्ड एट होता है। तो ये आप ऐसे ना मतलब लगा के भी देख सकते हो, हालाँकि आपको पता होनी चाहिए चीज़ें। नेक्स्ट है 51, choose the correct option that gives and correct passive voice पूछी गई है। Have they done the work, have they done the work, यानी कि आप इसको फिर आप इसको किस में रखोगे, ये प्रेजेंट में है तो आप इसको प्रेजेंट में ही रखेंगे, ठीक है। हैव का क्या हो जाएगा, आगे जो है आपका द वर्क आ जाएगा, तो द वर्क के साथ आप हैज लगाओगे, हैव नहीं लगाओगे। Has the work been done, ये आपका यहाँ पर करेक्ट पैसिव वॉइस में कन्वर्ट हो जाएगा। Headmaster dash to meet you, obviously बात है हेडमास्टर है, सिंगुलर है तो वांट्स आ जाएगा, वांट्स टू मीट यू। उसके बाद हैज़ सचिन, ये सिंपल सा था, इजी सा था, has Sachin not breaked, breaked type ऐसा कुछ भी नहीं होता, तो बी ऑप्शन में आपका यहाँ पर दिक्कत है, इसलिए बी ऑप्शन के साथ आप चले जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा 53 हो गया, हाँ 53, 54 है, choose the correct option to fill up the blanks dash. देखो यहाँ पर देन आया है और देन के साथ हमेशा हम क्या चीज़ लेकर के चलते हैं, नो सूनर, आपने सुना होगा नो सूनर देन, है ना, ये थोड़ा फिक्स्ड टाइप है, ये मुझे भी पता है ये चीज़ें। तो नो सूनर और than, no sooner had the police reached than the thief fled, ठीक है। नेक्स्ट है choose the correct tense form to fill up the blank. She jumped off the train while, वो ट्रेन से कूद गई, कब कूद गई, जब वो मूव कर रही थी, है ना, हैड मूव्ड हैज़ मूव्ड, ये तो अच्छे भी नहीं लग रहे इसके साथ, तो वाइल इट वाज मूविंग, जब वो मूव कर रही थी, वो चल रही थी, तो वो ट्रेन से कूद गई। डायरेक्शन चेंज करेंगे, I said to him do you, देखो क्वेश्चन मार्क का है और जब भी क्वेश्चन मार्क की बात आती है तो सेड टू आपका आस्क्ड में कन्वर्ट हो जाता है, ये सबको पता है, रूल्स होते हैं ये, ये उसमें कन्वर्ट हो जाता है। अब आस्क्ड यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं, यहाँ पे भी नहीं, यहाँ पे है, तो ऑब्वियसली बात है आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, मैं आगे देखूँगी नहीं। 57 है, choose the correct option for the given one word. Sinecure, ये एक इतना मतलब ऐसा शब्द है जो, अ, जब मैं रीट की प्रिपरेशन कर रही थी ना, या फिर मैं HTET की प्रिपरेशन कर रही थी, तो मैंने ये शब्द बहुत सारे पढ़े हुए थे। तो सिनेक्योर मुझे आज भी याद है कि ये वो मतलब एक कुर्सू, कुर्सी तोड़ू जॉब जिस जो होती है ना, वो आपकी सिनेक्योर बोली जाती है, लाइक जिसमें आपको काम कम करना होता है लेकिन आपको हाई पेमेंट उसमें मिलती है, उसको बोलते हैं कुर्सी तोड़ू जॉब। तो टू ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा 57 का। नेक्स्ट जो है आपका, नेक्स्ट है choose the correct option that give the correct meaning of the given phrasal verb send for. Send for, start a journey, reach to a decision, call someone in. तो यहाँ पर जो मुझे सही लग रहा है वो आपका कॉल समवन इन यहाँ पर सही लग रहा है, बाकी आपको अगर है उसमें तो आप बता सकते हो। 59 में भाई मैं कोई भी जवाब नहीं दूंगी बिकॉज मेरे को भी ये बहुत अजीब लग रहा है, मैंने थोड़ा गूगल भी किया उसमें मुझे समझ में नहीं आया। तो टर्न आउट के साथ मैं इस वक्त इसका कोई भी जवाब आपके सामने नहीं रखूँगी, देखते हैं ऑफिशियल answer key में क्या आता है।
नेक्स्ट है 60, fill in the blank with the most appropriate meaning of the underlined idioms. देखो इसको आप पढ़ के ही लगा सकते हो कि रा-, राकेश हैड टू डील, राकेश को अपनी सभी प्रॉब्लम को खुद से ही डील करना पड़ेगा because he did not want to, क्योंकि वो अपने फेयर वेदर फ्रेंड्स के ऊपर डिपेंड नहीं रहना चाहता। तो भी सी बात है, कुछ पॉजिटिव तो होगा नहीं। तो फेयर वेदर फ्रेंड्स कौन हो गए? वो फ्रेंड्स जो रिच फैमिली से है, बिल्कुल भी नहीं, ऐसे फ्रेंड्स हु आर लॉयल, मतलब आपके सक्सेस के टाइम पर ही आपके साथ है, अगर आपके पास कोई दुख आएगा तो ये भाग जाएंगे। तो इसलिए ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर आपका करेक्ट है। ठीक है, तो ये हमने हिंदी इंग्लिश सोल्व किया है और आई होप कि आपके बढ़िया गया होगा पेपर। अभी सभी के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि सभी लोग अपने आंसर की को चेक कर लें। ठीक है, कोशिश करूँगी आपके लिए मैथ्स और रीजनिंग के भी आंसर की लेकर के आऊँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching me.